जिस तरह मछली एक जगह पर नहीं टिकती है, वैसे ही एक व्यापारी भी सोचता है कि उसका व्यापार चारों ओर फैले। इसके लिए एक बहुत शानदार Prayog है चांदी की मछली का Prayog। इससे न केवल धन आगमन होता है, बल्कि चांदी की मछली के अगर कोई दुकानदार सुबह दर्शन कर ले तो निश्चित मानिए प्रसन्नता में वृद्धि होती है, ग्राहक संतुष्ट होते हैं। इसके साथ साथ अगर इसे घर के नॉर्थ ईस्ट के कॉर्नर में रखा जाए तो आपके घर में जो भी शुभ और मांगलिक कार्य अब तक नहीं हुए थे वो होने शुरू हो जाते हैं और करियर में तरक्की के नए रास्ते खुलने लग जाते हैं।